आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, प्रश्न दिया है, एक सरल आवर्त दोलक का आवर्तकाल छह सेकेंड है। साम्य स्थिति से गति प्रारंभ करने वाले दोलक के लिए कितने समय पश्चात उसका विस्थापन उसके आयाम का आधा होगा? ठीक है तो हमें उस समय की गणना करनी है जब हमारा जो दोलक है उसका विस्थापन जो है वो आयाम का आधा होगा, जबकि हमें उसके लिए आवर्तकाल जो है कैपिटल टी वो हमें दिया गया है छह सेकेंड का। तो सरल आवर्त गति करते दोलक की अगर हम बात करें तो उसके लिए अगर हम विस्थापन का समीकरण की बात करें तो विस्थापन का समीकरण होता है x equal to A sine omega T, ठीक है, जहां ए हमारा आयाम है। प्रश्न में अगर हम देखें तो यहाँ से हमें आवर्तकाल दिया गया है, तो इसको अगर हम आवर्तकाल के रूप में लिखें तो यहाँ से ओमेगा को हम लिख सकते हैं two pi by capital T. ये हमारा समीकरण बन जाएगा तात्क्षणिक विस्थापन के लिए। अब हम यहाँ पर हमारा जो टी है वो छह सेकेंड है। अगर हम देखें प्रश्न में कह रहा है कि इसका विस्थापन आयाम का आधा होगा, ठीक है, तो विस्थापन मतलब कि x हमारा आयाम का आधा मतलब a बटे दो होगा। T का मान हमारा छह सेकंड है, दोनों मान यहाँ से हम समीकरण एक में रखते हैं, तो आयाम हमारा a बटे दो हो जाएगा इक्वल टू ए, ये हो जाएगा साइन टू पाई और बाई हो जाएगा यहाँ से सिक्स, आवर्तकाल जो हमारा है कैपिटल, तो ये हो जाएगा टी, ठीक है। तो यहाँ से ए से हमारा कैंसिल हो जाएगा, बचेगा एक बटे दो equal to sine two pi by six T. अब यहाँ से अगर हम देखें तो साइन में हमारा एक बटे दो जो मान होता है वो साइन पाई बाई सिक्स का होता है, तो इसकी जगह हम लिख सकते हैं साइन पाई बाई सिक्स। ये हमने साइन में इस वजह से लिखा है चूंकि साइन साइन दोनों तरफ से क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से साइन साइन हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये बचेगा pi by six equal to two pi by six T. यहाँ से हम टी का मान निकाल सकते हैं, मतलब उस समय की गणना कर सकते हैं जहाँ पर हमारा विस्थापन जो है वो आयाम का आधा है। तो यहाँ से टी इक्वल टू आ जाएगा एक बटे दो सेकेंड। तो यही हमारा इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा कि एक बटे दो सेकेंड में हमारा विस्थापन जो है वो आयाम का आधा होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।